राधे राधे दोस्तों दोस्तों मेरे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, बंधुओं, विष्णु भक्तों, मेरी प्यारी माताओं, बहनों, भाइयों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। दोस्तों, विष्णु भक्तों, आज हम इस वीडियो में Kartik Mahatam का 14वां adhyay सुनेंगे। यह कथा सुनने से विष्णु भगवान की कृपा से कोई बड़ी kamyabi मिलती है। दोस्तों, जब आप कथा सुन लें और आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को like और share कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। comment में राधे राधे या ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं Kartik Mas mahatam का 14वां adhyay. बोलो विष्णु भगवान की जय। कार्तिक मास का आज लिखूं 14वां adhyay. श्री हरि कृपा करे श्रद्धा प्रेम बढ़ाए। तब उसको इस प्रकार धर्मपूर्वक राज करते हुए देख देवता क्षुब्ध हो गए। उन्होंने देवाधिदेव शंकर का मन में स्मरण करना आरंभ किया। तब भक्तों की कामना पूर्ण करने वाले शंकर ने नारद जी को बुलाकर देव कार्य की इच्छा से उनको वहां भेजा। शंभु भक्त नारद शिव की आज्ञा से देवपुरी में गए। इंद्रादिक सभी देवता व्याकुल हो शीघ्रता से उठ नारद जी को उत्कंठा भरी दृष्टि से देखने लगे। अपने सब दुखों को कहकर उन्हें नष्ट करने की प्रार्थना की। तब नारद जी ने कहा, मैं सब कुछ जानता हूँ, इसलिए अब मैं दैत्यराज जलंधर के पास जा रहा हूँ। ऐसा कह नारद जी देवताओं को आश्रित कर जलंधर की सभा में आए। जलंधर ने नारद जी के चरणों की पूजा कर हंसते हुए कहा, हे ब्राह्मण, कहिए आप कहाँ से आ रहे हैं, यहाँ कैसे आए? मेरे योग्य जो सेवा हो उसकी आज्ञा दीजिए। नारद जी प्रसन्न होकर बोले, हे महाबुद्धिमान जलंधर, तुम धन्य हो। मैं स्वेच्छा से कैलाश पर्वत पर गया था, जहाँ दस हजार योजनों में कल्प वृक्ष का वन है। वहाँ मैंने सैकड़ों काम धेनुओं को विचरते हुए देखा तथा ये भी देखा कि वह चिंतामणि से प्रकाशित परम दिव्य अद्भुत और सब कुछ सुवर्णमय है। मैंने वहाँ पार्वती के साथ स्थित शंकर जी को भी देखा, जो सर्वांग सुंदर, गौरवर्ण, त्रिनेत्र और मस्तक पर चंद्रमा धारण किए हुए हैं। उन्हें देखकर मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि इनके समान समृद्धिशाली त्रिलोकी में कोई है या नहीं। हे दैत्येंद्र, उसी समय मुझे तुम्हारी स्मृति का स्मरण हो आया और उसने देखने की इच्छा से ही मैं तुम्हारे पास चला आया हूँ। यह सुनकर जलंधर को बड़ा हर्ष हुआ। उसने नारद जी को अपनी सब समृद्धि दिखला दी। उसे देख नारद जी ने जलंधर की बड़ी प्रशंसा की और कहा कि निश्चय ही तुम त्रिलोकपति होने के योग्य थे। ब्रह्मा जी का हंस युक्त विमान तुम ले आए हो और द्युतलोक, पाताल और पृथ्वी पर जितने भी रत्नादि हैं सब तुम्हारे ही तो हैं। ऐरावत, उच्चश्रवा घोड़ा, कल्पवृक्ष और कुबेर की निधि भी तुम्हारे पास है। मणियों और रत्नों के ढेर भी तुम्हारे पास लगे हुए हैं। इससे मैं बड़ा प्रसन्न हूँ, परंतु तुम्हारे पास कोई स्त्री रत्न नहीं है। उसके बिना तुम्हारा ये सब फीका है। तुम किसी स्त्री रत्न को ग्रहण करो। नारद जी के ऐसे वचन सुनकर दैत्यराज काम से व्याकुल हो गया। उसने नारद जी को प्रणाम कर पूछा कि ऐसी स्त्री रत्न ऐसी स्त्री रत्न कहाँ मिलेगी जो सब रत्नों में श्रेष्ठ हो। नारद जी ने कहा, ऐसा रत्न तो कैलाश पर्वत में योगी शंकर के ही पास है। उसकी सर्वांग सुंदरी पत्नी देवी पार्वती बहुत ही मनोहर है। उनके समान सुंदरी मैं किसी को नहीं देखता। उस उनके उस रत्न की उपमा तीनों लोक में कहीं नहीं, नहीं है। देव ऋषि उस दैत्य से ऐसा कहकर देव कार्य करने की इच्छा से आकाश मार्ग से चले गए। कार्तिक ये Kartik Mas mahatam के पंद्रहवा अध्याय समाप्त हुआ। बोलो विष्णु भगवान की जय।
बंधुओं, विष्णु भक्तों, श्री हरि की कृपा आप और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इसी कामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।